गेटे पर गाड़ी लगा दिया, कैसे गाड़ी घुसेगी कोई? तीसरा गाड़ी है, देखो तो समझा उसको। अच्छे शब्दों के लिए बहुत धन्यवाद। क्या
झारखंड में नई सरकार के गठन की प्रक्रिया लगातार जारी है और ऐसे में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव हमारे साथ हैं, उनसे जानते हैं क्या स्वरूप होगा। सर, क्या स्वरूप होगा? अब हेमंत सोरेन के नेतृत्व में सरकार का गठन हो रहा है, कांग्रेस के इसी प्रकार की भूमिका में होगी, मंत्री संभावना है कि आप भी मंत्री बन रहे हैं, क्या कुछ दिखाई दे रहा है?
पहला तो बोलेंगे स्वरूप बोले हैं, स्वरूप तो ही होगा कि तीन पार्टियों की सरकार बनेगी, झामुमो के मंत्री उसमें रहेंगे शामिल, कांग्रेस के रहेंगे, आरजेडी के रहेंगे, ये तीन हो जाएगा। और जहाँ तक मेरा आपने नाम लिया, ऐसी कोई खबर मुझे नहीं है कि मैं मंत्री बन रहा हूँ। <laughs> क्या
क्या स्पीकर का पद लेंगे सर?
नहीं, ऐसी भी कोई कोई खबरें नहीं है हमको, हम अपने से थोड़े देंगे, पार्टी आला कमान तय करेगी इसको, कौन क्या रहे, कौन मंत्री बनेंगे, कौन क्या बनेंगे, हमारी पार्टी तय करती है। हम पार्टी के अनुशासित सदस्य हैं, लिहाजन मुझे सोचना नहीं है अपने बारे में कुछ, पार्टी की बेहतरी के लिए सोचना है।
ये कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनेगा क्या? क्योंकि तीनों के समन्वय के लिए कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को कांग्रेस कई राज्यों में चला रही है, तो झारखंड में भी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत सरकार काम करेगी।
ऐसा है कि जहाँ जहाँ भी गठबंधन की सरकार होती है, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाना ज़रूरी हो जाता है, इसलिए कि पार्टियों के अलग-अलग विचार होते हैं, अलग-अलग घोषणा पत्र होते हैं। जब सरकार मिल के बनाया जाता है तो सबको निचोड़ करके एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया जाता है, जिसके आधार पर सरकारें चलती हैं। तो यहाँ भी गठबंधन की सरकार है, यहाँ भी कॉमन मिनिमम बनाना पड़ेगा और सरकार को चलाना पड़ेगा।
कई घोषणा पत्र में कई बातें आप लोगों ने कही, किसानों के ऋण माफी की बात थी कि किसानों के ऋण माफ होगा, तो सरकार बनते हुए पहला स्टेप क्या होगा?
देखिए, जो घोषणा पत्र हम पहले भी कर, कर चुके हैं कि हमारे लिए, कांग्रेस पार्टी के लिए घोषणा पत्र जो होता है संकल्प पत्र होता है। हमारा संकल्प है कि हम किसानों के लिए, नौजवानों के लिए, वृद्ध लोगों के लिए सुविधाएं, बेसिक सुविधाएं जो हैं लोगों के लिए, उसके लिए काम करेंगे सरकार में। अब ये जो है सरकार बनने के बाद हम लोग तय करेंगे कि किस चीज़ को, किस समस्या को कितने दिनों के अंदर शुरू करेंगे। एक दिन में तो होता नहीं है, है ना। तय सरकार बैठेगी, तय करेंगे किस मुद्दे को, किस समस्या को कितना समय में हम लोग हल करेंगे।
ये अब लगभग तय है, खाका पूरी तरह से तैयार हो चुका है। तो आप लोग मतलब कांग्रेस का मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल में सदस्य पहले शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होगा या नहीं, क्या कुछ स्थितियां हैं वहाँ?
देखिए, मैंने मैं कहा ना कि हम आला कमान तय करता है ये सब हमारा, तो आला कमान से अगर मौका मिले तो पूछ लीजिए कि क्या हो रहा है, हमें तो नहीं पता। आला कमान से होता है सब। हम लोग एक अनुशासित सदस्य होते हैं पार्टी के, और जो आला कमान का निर्णय होता है उसको सिरोधार्य करते हैं।
ये थे रामेश्वर उरांव जो बता रहे थे कि केंद्रीय आला कमान का फैसला भी अंतिम फैसला होगा। तो ऐसे में जब सरकार बनेगी उसके बाद क्या स्वरूप होगा ये कुछ समय बाद पता चल पाएगा। लेकिन अभी प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव कुछ अपनी जुबान से नहीं पत्ते खोलना चाहते हैं। सहयोगी उपेंद्र के साथ अशोक कुमार, MUKHAR SAMVAD, रांची।
झारखंड का नंबर वन एकमात्र संस्थान N I B M Sai tower fourth floor circular road Ranchi.